हेलो दोस्तों, नमस्कार। एस एम किसी चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो आज के दिन का आखिरी वीडियो है एंड कल जब बाजार स्टार्ट होगा तो कौन से स्टॉक के ऊपर आप ज़्यादा फोकस रख सकते हो उसी के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। कोई रिकमेंडेशन नहीं होगा, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले अशोक लेलैंड के साथ। सो फ्राइडे के दिन मार्केट क्लोज हो जाने के बाद, मतलब फ्राइडे के दिन की बात करें तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला था। इसके पीछे का रीज़न भी आपको पता ही है कि पहले एक अनुमान लगाया था कि जो एक पर्टिकुलर यूनिट से रिलेटेड इनका जो परफॉर्मेंस रहेगा वो ओके ओके रहेगा करके, बाद में उन्होंने बताया कि रिस्पांस काफ़ी अच्छा आ रहा है एंड अच्छी ग्रोथ हम लोग को भविष्य में देखने को मिल सकती है। इसी चीज़ के चलते अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी। तो क्या ये परफॉर्मेंस कल के दिन भी कंटिन्यू होगा, ये एक देखने वाली बात ज़रूर रहेगी। डीएलएफ की अगर हम लोग बात करेंगे तो सबसे पहले तो हम लोगों ने ये तो देख ही लिया है कि जेपी मॉर्गन ने इसका टारगेट यहाँ पे बढ़ा दिया है, 17% भाग सकता है करके। एंड उसके बाद जो खबर हम लोग को देखने को मिली कि डीएलएफ ने फाइल किया है कि केस की अगर हम लोग बात करें 311 करोड़ की अगर हम लोग बात करें तो ब्लैकमेल एक्सटॉर्शन से रिलेटेड किसके ऊपर, एक्स सी एफ ओ के ऊपर। सो डी एल एफ ने फाइल किया है, डीएलएफ के ऊपर फाइल नहीं हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। देन अगर हम लोग बात करेंगे हिंदुस्तान जिंक, इसके ऊपर फोकस रहेगा। जैसे कि आपको पता ही था कि ओ एफ एस लेकर यहाँ पे आए थे, O F S usually 15% रफली डिस्काउंट के ऊपर था, 10% ऑलमोस्ट स्टॉक हम लोग को नॉर्मली डाउन होते हुए देखने को मिल चुका है। तो एक अनुमान रहता ही है, जितना डिस्काउंट रहता है उसी के आसपास स्टॉक हम लोग को जाते हुए देखने को मिल जाता है। और इसी चीज़ के चलते हिंदुस्तान जिंक में हम लोग को गिरावट भी देखने को यहाँ पे मिली थी। तो कल के दिन की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो परफॉर्मेंस कैसे रहेगा, इसी के चलते हिंदुस्तान जिंक फोकस में यहाँ पे रहने वाला है। देन अगर हम लोग बात करेंगे State Bank of India, PNB, इन दोनों से रिलेटेड एक कॉमन खबर देखने को मिली थी जो कि थी कर्नाटका गवर्नमेंट से रिलेटेड। सो कर्नाटका गवर्नमेंट ने इनके ऊपर आरोप लगा दिया कि भाई हमने इन, इनमें एफडी करके रखा हुआ था, जिस हिसाब से पैसा वापस आना चाहिए था वो तो यहाँ पे नहीं आया, ठीक है। एंड देखा गया तो एक प्राइवेट कंपनी वहाँ पे कुछ तो इनका फ्रॉड यहाँ पे होता है, ये कर्नाटक गवर्नमेंट ने आरोप लगाए थे और उसी में पैसा उन्होंने यहाँ पे क्या कर दिया, खो दिया करके, और हमारा पैसा यहाँ पे नहीं दे रहे करके। तो इसलिए बाद में कर्नाटका गवर्नमेंट ने क्या किया, ये ऑर्डर जारी किया कि जितने भी स्टेट डिपार्टमेंट के अकाउंट अगर पीएनबी एसबीआई में होंगे तो निकाल दो करके, क्लोज कर दो करके, ट्रांजैक्शन बंद करने हैं, दूसरे बैंक में यहाँ पे चले जाएंगे करके। तो ये खबर देखने को मिली थी। उसके बाद एक स्टेटमेंट आया था S B I P N B की ओर से कि वो बातचीत कर रहे करके कर्नाटका गवर्नमेंट की ओर से। एंड अभी एक खबर सामने आ, आ चुकी है कि जो खबर हम लोग को देखने को मिल रही थी कौन सी वाली, कि अकाउंट क्लोज करने वाले करके, वो फिलहाल तो उन्होंने होल्ड कर दिए। कितने टाइम के लिए, 15 दिन के लिए। सो आप ऐसा कह सकते हो कि 15 दिन का टाइम दिया है S B I P N B को कि जल्द से जल्द ये मैटर को सॉल्व यहाँ पे किया जाए। अगर नहीं हुआ तो शायद से फिर कर्नाटका गवर्नमेंट क्या कर सकती है, जो पुराना ऑर्डर उन्होंने अभी दिया था कि भाई अकाउंट क्लोज करो करके, वो शायद से यहाँ पे वापस एक्टिवेट करते हुए देखने को मिल सकती है। सो ये एक देखने वाली बात रहेगी कि क्या अभी 15 दिन में कोई रास्ता निकल कर आता है भी या नहीं। देन अगर हम बात करेंगे ओला इलेक्ट्रिक मोबिलिटी से रिलेटेड, ठीक है, काफ़ी शॉर्ट रेंज में कंपनी ने अच्छी तेज़ी दिखाई है। जहाँ पे तेज़ी वहाँ पे रिटर्न स्टार भागे चले जाएंगे, आपको पता ही है। मैं काफ़ी बार आपको बोल चुका, अगर आपको बिजनेस अच्छा लगता है तो आप किसी भी कंपनी में कभी भी जा सकते हो, बिना बिजनेस के किधर भी भागा दौड़ी करोगे तो फिर बैंड बच, बच जाएगी, ठीक है। सो ओला इलेक्ट्रिक की बात करें तो लगातार हम लोग को काफ़ी सर्किट वाला खेल यहाँ पे देखने को मिला था, ठीक है। तो कल के दिन इनका परफॉर्मेंस कैसे रहेगा, ये एक देखने वाली बात यहाँ पे जरूर रहने वाले। टू व्हीलर की अगर हम लोग बात करें इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड, तो ये कंपनी काम करते हुए देखने को मिल जाती है। HAL के ऊपर भी फोकस रहेगा। एक खबर सामने आती हुई देखने को मिली थी कि इक्कीस हज़ार करोड़ का ऑर्डर इनको यहाँ पे मिल सकता है करके, ठीक है। तो पॉसिबिलिटी की खबर के चलते थोड़ा बहुत तेज़ी देखने को मिली थी। सो ऑर्डर मिलेगा नहीं मिलेगा, यही इसी खबर का इंतजार हर कोई यहाँ पे कर रहा है। तो आने वाले हफ्ते भर की बात करें, कल के दिन की बात करें, परसों की बात करें, तो HAL के ऊपर बाय डिफॉल्ट फोकस तो यहाँ पे रहेगा ही रहेगा। कभी भी ऑफिशियली खबर यहाँ पे सामने आ सकती है करके। NHPC की अगर हम लोग बात करेंगे तो NHPC टॉप लेवल से हम लोग को अच्छा खासा करेक्ट होते हुए देखने को मिल चुका है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो कितना रफली सत्रह अठारह बीस परसेंट गिरते हुए देखने को मिल चुका है, ठीक है। बीस परसेंट कोई बड़ी गिरावट नहीं थी, खास करके जब स्टॉक इतना शॉर्ट रेंज में इतना तेज़ यहाँ पे भागा है करके। बट आपको पता है काफ़ी ऐसे बिगनर्स हैं जो कि सिर्फ तेज़ी देखकर निवेश करते हैं, उनके लिए फिर काफ़ी यहाँ पे टफ यहाँ पे होने वाला है। NHPC की बात करें, प्लस ऊपर से कोटक इंस्टीट्यूशन ने भी रिपोर्ट निकाली थी कि बत्तीस परसेंट गिर सकता है करके, तो उसके ऊपर भी मैंने वीडियो यहाँ पे बनाया था, ठीक है। तो ऑब्वियसली ये कोई गारंटी वाली बात नहीं होती कि वो कहेंगे वैसा ही होगा करके, बट तब से लेके अभी तक हम कह सकते हैं कि स्टॉक में हम लोग को लगातार कमजोरी देखने को मिली है। एंड क्या स्टॉक वापस सौ के ऊपर चले जाएगा या नहीं, ये एक देखने वाला हर दिन का एक टास्क यहाँ पे बन चुका है। सिमिलर वे RVNL की भी अगर हम लोग बात करेंगे, ठीक है, तो वहाँ पे भी हम लोग को सेम चीज़ें देखने को मिलती है। एंटिक स्टॉक ब्रोकिंग की बात करें तो उन्होंने भी सेम कुछ ऐसा ही रिपोर्ट यहाँ पे निकाला था, ठीक है। तो उसके बाद अगर देखा गया तो RVNL भी स्टॉक रडार के ऊपर यहाँ पे रहता ही है, ठीक है। अगेन कह रहा हूँ, शेयर बाजार में ये चीज़ें हम लोगों को बार बार आते जाते देखने को यहाँ पे मिलती रहती है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे अदानी ग्रुप, यस अदानी के ऊपर तो फोकस रहेगा ही रहेगा, पॉलिटिक्स भी देखने को यहाँ पे मिल ही रहा है, ठीक है। इसी हफ्ते की बात करें तो एक ट्वेंटी सेकेंड अगस्त को हम लोगों को नेशन वाइड प्रोटेस्ट हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है कांग्रेस की ओर से, ठीक है। जैसे उन्होंने बताया था कि ईडी के डिपार्टमेंट्स को यहाँ पे वो घेरने वाले हैं एंड डिमांड, दो डिमांड रखेंगे, एक जेपीसी का एंड दूसरा सेबी के चीफ का रेजिग्नेशन का, ठीक है। तो इस चीज़ के चलते डेफिनेटली अदानी शेयर्स के ऊपर तो अगेन फोकस यहाँ पे रहेगा ही रहेगा। हिंडनबर्ग की वापस रिपोर्ट आई थी, तब से लेके अभी तक की बात करें तो एक नर्वसनेस पैटर्न अदानी के शेयर्स में देखने को मिली थी, बट उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो थोड़ी सी रिकवरी भी देखने को यहाँ पे मिली है। सो अभी तक सुपर डुपर तेजी एंड गिरावट अभी तक अदानी के शेयर्स में देखने को नहीं मिली, बट इतना तो हम कह सकते हैं कि अदानी के शेयर्स में अगर कोई भी जाने का विचार कर रहा है तो याद रखना ये बार बार इनके साथ होते रहेगा, अनटिल एंड अनलेस ये इसके ऊपर फुल फुल स्टॉप नहीं लगाएंगे तब तक इनको दिक्कतें यहाँ पे होने वाली है। काफ़ी लोगों ने एक बहुत अच्छा सवाल भी पूछा, सर हिंडनबर्ग अगर ऐसी रिपोर्ट और भी कंपनी के ऊपर निकालता है तो वहाँ पे फुल स्टॉप कैसे लगता है? तो फुल स्टॉप की अगर हम लोग बात करें तो यूजुअली देखा गया तो आइदर कोई उनके ऊपर केस कर देता है या फिर हम कह सकते हैं कि वो कंपनी खत्म हो जाती है, ठीक है। अगर कंपनी खत्म हो गई तो फिर कुछ बचा ही नहीं करके, तो इस प्रकार की चीज़ें देखने को मिल जाती है। अदानी ग्रुप की बात करें तो अभी भी हम लोग को फाइटिंग चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है और ये लड़ाई काफ़ी लंबी अवधि तक चलती रहेगी। सिमिलर वे जब भी अदानी की बात होती है, S B I, L I C, ये भी बाय डिफॉल्ट हम लोग फोकस में रख ही लेते हैं। IREDA की बात करें, ये भी डेली बेसिस के ऊपर फोकस में रहता ही है, ठीक है। काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली थी, कभी भी इनके ऊपर भी अलग अलग टाइप के रिपोर्ट्स यहाँ पे निकलते रहते हैं, ठीक है। एंड रिसेंटली उन्होंने बताया था कि इसी फाइनेंशियल ईयर में काफ़ी बड़ा एक फंड रेजिंग का दौर भी उसके हिसाब से ये आगे यहाँ पे बढ़ने वाले हैं। तो इससे रिलेटेड भी कभी भी अनाउंसमेंट हम लोग को भविष्य में देखने को मिल सकते हैं। R INFRA के ऊपर भी फोकस रहेगा। अभी रिसेंटली आप लोगों ने वीडियो भी देखा होगा डिटेल में कि उन्होंने एक अलग से सब्सिडरी यहाँ पे फॉर्म यहाँ पे कर दी, कंपनी ओपन कर दी है। Real estate, affordable real estate में एंटर करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, ठीक है। तो इस चीज़ के चलते R INFRA भी आप चाहो तो स्टडी कर सकते हो। YES Bank की भी अगर हम लोग बात करेंगे, ये भी रडार के ऊपर यहाँ पे बाय डिफॉल्ट रहता ही है, ठीक है। सबसे पहले एक खबर तो बार बार सामने आती रहती है कि एसबीआई अपना स्टेक यहाँ पे बेच सकता है करके। ऑफिशियल खबर कभी भी नहीं रहती है। ऑफिशियल खबर कैसे आ सकती है भाई, जब वो एक्चुअल में बेचेंगे तभी वो खबर हम लोग को देखने को मिलेगी। ऑब्वियसली वो ओपन मार्केट में तो बेच नहीं सकते, बहुत बड़ा स्टेक उनका देखने को मिल रहा है, तो ऑब्वियसली उनको कोई ना कोई बड़ा इन्वेस्टर यहाँ पे ढूंढना पड़ेगा। सो, देखा गया तो रिपोर्ट के जरिए ऐसी काफ़ी खबरें आई थी कि फाइनेंशियल ईयर 25 तक एसबीआई जरूर अपना स्टेक यहाँ पे बेच सकता है करके। अनऑफिशियली रिपोर्ट की अगर हम लोग बात करें तो ये चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली थी। बाकी अगर हम लोग बात करें तो ये तो अभी हम लोग को एक दो दिन पहले ही खबर देखने को मिली थी कि जो एक्सिस बैंक के फॉर्मर एग्जीक्यूटिव जो यहाँ पे थे उन्होंने YES Bank को as a retail asset head यहाँ पे ज्वाइन कर लिया है। फाइन। Then बात करेंगे तो TATA POWER भी फोकस में यहाँ पे रहता ही है, ठीक है। अलग अलग खबरें हम लोग को देखने को मिल जाती है। सारी जो कंपनीज है इनके ऊपर काफ़ी निगेटिव रिपोर्टिंग ब्रोकरेजेस की ओर से हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली थी। Then similar way Adani power की अगर हम लोग बात करें, बांग्लादेश के इश्यूज के चलते थोड़ा सा यहाँ पे भी अनसर्टेनिटी जनरेट होते हुए देखने को यहाँ पे मिला था, बट जैसे खबर आ गई कि वापस ये कमिटेड है कि बांग्लादेश को पावर देने से रिलेटेड एंड वो आने वाले समय में अभी सब कुछ नॉर्मलाइज होने के साथ साथ पावर वापस यहाँ पे रिज्यूम करना स्टार्ट यहाँ पे करेंगे। तो वैसे अदानी के शेयर में भी हम लोग को वापस थोड़ी बहुत रिकवरी आते हुए देखने को मिली थी। MAZAGON DOCK शिप बिल्डर्स की बात करें तो आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज इनके पीछे ही पड़ा है। पहले तो उन्होंने 66% का एस्टिमेशन दिया था कि ये गिर सकता है करके, देन उसके बाद कंपनी के नंबर्स आ गए, देन उसके बाद देखा गया तो स्टॉक वहाँ से भी अच्छा खासा तेज़ी देखने को मिला था। स्टिल वो अपने रिपोर्ट के ऊपर कायम है कि स्टॉक यहाँ से 77% रफली गिर सकता है करके, ठीक है। तो ये देखने वाली बात होगी आगे क्या हो सकता है करके। सबके रिपोर्टिंग में एक ही चीज़ हम लोग को कॉमन देखने को मिल रही है कि जिस प्रकार से ऑर्डर इनको यहाँ पे मिले हैं सेम कंटिन्यू रखना काफ़ी मुश्किल यहाँ पे हो जाएगा। एंड अगर कंटिन्यू रखना मुश्किल हो गया तो आपको पता ही आने वाले समय में नंबर्स गिर जाएंगे, ऑटोमेटिकली मार्जिन गिर जाएंगे, रेवेन्यू गिरेगा, प्रॉफिट गिरेगा। तो इसी लॉजिक के चलते गिरावट हो सकती है। ये आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ का मानना है। ये तो वक्त ही बताएगा कि कौन सही जाता है कौन गलत जाता है। Then अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो मेट्रो से रिलेटेड जो हम लोगों ने खबर यहाँ पे देखी थी, आपको याद ही होगा, इसके ऊपर मैंने अलग से सेपरेटली वीडियो भी बनाया था। तीस हज़ार करोड़ का टोटल मेट्रो प्रोजेक्ट हम लोग को कर्नाटका एंड महाराष्ट्र में हम लोग को होते हुए देखने को मिलने वाला है, ठीक है। एंड देखा गया तो पंद्रह पंद्रह हज़ार करोड़ के आसपास यहाँ पे दोनों स्टेट में काम होते हुए देखने को मिलने वाला है। इससे रिलेटेड एक डिटेल लिस्ट वाली वीडियो भी मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रखी थी। ऑब्वियसली उसका प्रोसेस भी कैसा होता है वो भी मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रखा था, ठीक है। काफ़ी लोग पूछते हैं इससे कौन सा फायदा, किस कंपनी को फायदा होगा, तो ऐसा नहीं होता है। इसके बाद हम लोग को बिडिंग देखने को मिलेंगे, बिडिंग में लोएस्ट बिडिंग कौन करेगा, अलग अलग सेगमेंट के लिए अलग अलग बिडिंग रहती है, उससे पता चलता है कि कौन यहाँ पे जीत सकता है करके। सो एक वो लिस्ट प्रोवाइड की थी, आप चाहो तो उस वीडियो को स्टडी कर सकते हो। jfs के ऊपर भी फोकस तो रहेगा ही रहेगा। तीस तारीख आपको पता है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी। उसके पहले काफ़ी सारे अनऑफिशियली खबरें यहाँ पे सामने यहाँ पे आ सकती है कि मीटिंग में क्या हो सकता है करके, जनरल मीटिंग की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि फर्स्ट एजीएम वो हम लोग को देखने को मिलने वाली है। एंड इस एजीएम से काफ़ी उम्मीदें हम लोग को देखने को मिल रही है, क्योंकि काफ़ी सारे अनाउंसमेंट होना अभी भी यहाँ पे बाकी है, कई समय से हम लोग इंतजार ही यहाँ पे कर रहे हैं। तो माइट भी एनुअल जनरल मीटिंग में ही इसी से रिलेटेड सारी क्लैरिटी हम लोग को देखने को मिल सकती है। Then दोस्तों आ जाते हैं आखिरी पॉइंट के ऊपर, जो कि अभी मैंने वीडियो भी बनाया था, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ की बात करें तो कोविड के बाद यहाँ पे एमपॉक्स मतलब मंकी पॉक्स की बात करें तो इसके ऊपर भी ग्लोबल लेवल पे इमरजेंसी उन्होंने डिक्लेयर यहाँ पे कर दिए। तो इससे रिलेटेड सर कौन सी कंपनी ऐसी है जो वैक्सीन में यहाँ पे काम करती है? तो दो कंपनी हम लोग को देखने को मिल जाती है, उसमें से एक ये नॉर्मल कंपनी है सीगा टेक्नोलॉजीज की अगर हम लोग बात करें तो, ठीक है, जो कि अमेरिका में देखने को मिल रहा है, लिस्टेड है, ठीक है। एंड इसी चीज़ के चलते आप यहाँ पे देख सकते हो एक जबर नाइन परसेंट की तेज़ी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली थी। एंड उसी के साथ साथ दूसरी एक जो कंपनी है वो आप देख सकते हो यहाँ पे, ये भी विदेश के बाजार में लिस्टेड है, ये भी सत्रह अठारह परसेंट भागते हुए देखने को मिले, क्योंकि देखा गया तो इनका ही एमपॉक्स से रिलेटेड जो वैक्सीनेशन है उसमें हम लोग को योगदान देखने को मिल जाता है। बट ऑब्वियसली ये जो कंपनियाँ होती है बार बार तो ये इस प्रकार के वायरसेस यहाँ पे आते हैं नहीं, टेम्पररी बेस के ऊपर आते हैं तब इनके सेल्स यहाँ पे बढ़ते हैं, और जैसे सारी चीज़ें नॉर्मलाइज हो जाती हैं इनके सेल्स गिर जाते हैं। इसलिए आप इनके चार्ट पैटर्न भी देखोगे मैक्सिमम तो आपको इस प्रकार की वॉलेटिलिटी देखने को यहाँ पे मिल जाती है। तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। इस प्रकार की जितनी भी कंपनियां होती है वो यूजुअली ट्रेडिंग एक्टिविटी वाली होती है, इवन दो विदेश में क्यों ना हो, ठीक है। तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी वाली कंपनियां कौन सी होती है जो निरंतर आपको लगातार कंसिस्टेंटली ग्रोथ यहाँ पे दिखाए, तो इस प्रकार की चीज़ें कंसिस्टेंसी ग्रोथ दिखाने में इतने सक्षम होते नहीं है। सो ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय बाय।